हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल के ऊपर। और मैं आज आपके साथ जो चर्चा कर रहा हूँ उसके अंदर मैंने जो शीर्षक दिया है वो जो हमारा वीकली एनालिसिस था उसी की तर्ज पर है। और वीकली एनालिसिस में मैंने कहा था आपके साथ कि बस तेज़ी कुछ ही दिनों की है। और मुझे लगता था कि अभी तक तो शायद अट्ठारह हज़ार छः सौ लग जाता निफ्टी में, लेकिन नहीं लगा। बस मुझे लगता है कि बस जो अट्ठारह छः सौ जो लाइफ टाइम हाई है, बस वहाँ शायद बाज़ार लगा दे एक दो दिन में। मुझे लगता है कि भाई लगाए या ना लगाए, बाज़ार लगभग अपने टॉप की तरफ है। यहाँ से मुझे एक अच्छा खासा रिवर्सल लग रहा है। और रिवर्सल का रीज़न बड़ा सिंपल है कि अगर कुछ फंडामेंटल को जोड़ो, कुछ टेक्निकल को जोड़ो, कुछ अपने जो बाकी एनालिसिस है उनको जोड़ो, तो इस तेज़ी के अंदर जो तेज़ी वाला मोमेंटम है वो अब ख़त्म होता जा रहा है। हो सकता है थोड़ा बहुत और खिंच जाए, जैसे मैंने आपके साथ बात की थी ढाई दिन की तेज़ी, तो दो दिन हो गए हैं। हो सकता है अभी वो, क्योंकि हमें ये थे कि दो, दो दिन के अंदर अच्छी तेज़ी होनी चाहिए थी, मतलब जो कल का दिन मिस हो गया, जो कल गया, तो हालांकि देखिएगा अब लेवल के आसपास हम पहुंच रहे हैं। तो अब यहाँ से आज भी अगर आप देखें तो एक लास्ट में फाइनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी की वजह से आपको बाजार चलते हुए नज़र आ रहे हैं, जो लास्ट के आधे घंटे में चलें, क्योंकि फाइनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी में सबसे खास बात क्या है, वॉल्यूम होता है कम, और वहाँ पर जो है एक तरफा जो है हीरो जीरो ट्रेड्स जो है वो एक्टिव रहते हैं, जिसकी वजह से आपने देखा होगा तीन बजे के बाद बाजार चलते हुए नजर आए। बट मुझे ये लगता है कि ये सब कुछ जो है अभी एक छलावा मात्र है, यानी कि जो तेज़ी है ये जो दिखाई जा रही है ये वास्तव में एक मंदी की तैयारी की जा रही है और लोगों से ज़बरदस्त तरीके से तेज़ी करवाई जा रही है, ट्रेडर से तेज़ी करवाई जा रही है कि भाई आप तेज़ी कर लो। और मुझे पर्सनली इस तेज़ी के अंदर मंदी का एहसास हो रहा है। और अब वो कितना टाइम और लेगा, मुझे लग रहा है कि थोड़ा महीने की जो एक्सपायरी आएगी उससे पहले बाज़ार जो है एक स्टीप फॉल जो है टॉप से देता हुआ नज़र आएगा। और मुझे जो अभी पर्सनली लग रहा है कि बाज़ार यहाँ से जब रिवर्स होएगा तो एक अच्छी तेज़ी की तैयारी करने के लिए जाएगा। और मुझे ये लगता है कि अगर अब बाज़ार यहाँ से जो करेक्शन करके जाएगा, करेक्शन करने जाएगा, वो हो सकता है कि आपने एंटिसिपेट भी ना किया हो वहाँ तक भी चला जाए, यानी कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह दो सौ वहाँ तक भी चला जाए। लेकिन अभी मैं आपके साथ सत्रह हज़ार दो सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ की बात कर रहा हूँ। बट अगर वहाँ तक गया तो ये समझिएगा कि वो जो लेवल्स के पास जो कंसोलिडेट करके आएगा ना बाजार, तो आप ये समझिएगा कि हम फिर वहाँ से तकरीबन साठ सत्तर परसेंट की रनअप के लिए तैयारी करेंगे।
क्योंकि जो बेस बनेगा वो एक सत्ताईस हज़ार की तैयारी का बेस बनेगा। तो अभी क्योंकि फंडामेंटल्स जो हैं उनके आगे चल रहा है बाजार, और बड़े प्लेयर ना बड़े स्मार्ट होते हैं, वो आपको तेज़ी दिखाते हैं और मंदी खेल जाते हैं, और मंदी की दिखाते हैं तेज़ी खेल जाते हैं। तो मुझे ये लगता है कि जो ऑप्शंस के प्रीमियम है, स्पेशली पुट ऑप्शंस के प्रीमियम बिल्कुल गायब हो गए हैं, यानी कि प्रीमियम ना के बराबर है। और ऐसे केसेस के अंदर बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं, उन ऑप्शंस को खरीदते हैं और फिर अपना प्रॉफिट बुक करते हैं। क्योंकि जब बाजार ऊपर जाते हैं और जितने भी लोगों ने पुट खरीदी होती हैं पिछले दो चार हफ्तों के दौरान, उन सब की पुट की वैल्यू जीरो होती जाती है। तो लोगों का पुट खरीदने में इंटरेस्ट रहता नहीं है और पुट सेलर एक्टिव हो जाता है कि भाई मैं तो बेचूंगा, पैसे बनने ही बनने। और ऐसी परिस्थिति में बाजार के अंदर टॉप के आसपास एक स्टीप फॉल की संभावना बनती है, और वो तब भी बनती है जब आप उम्मीद ही ना कर रहे हो। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो सारे लेवल्स आप बोलेंगे ऊपर के, वो मैं भी आपके साथ शेयर करूंगा, उस तेज़ी में मैं भी पार्टिसिपेट करूंगा आपके साथ। लेकिन मुझे लगता है कि पहले एक करेक्शन बाजार में बनती है और उस करेक्शन के बाद जो एक अच्छी तेज़ी बनेगी, और वो शायद एक तरफा तेज़ी भी बने, लेकिन वहाँ पर भी बाजार कंसोलिडेट होके आएगा, विदाउट कंसोलिडेट नहीं आएगा। यानी कि अगर बाजार अब जहाँ जाएगा नीचे की तरफ, वो एक जल्दबाजी में नहीं आएगा बाजार। वो हो सकता है कि महीने भर का टाइम ले, दो महीने का टाइम ले, तीन महीने का टाइम ले, बट जो कंसोलिडेशन होके आएगा बाजार में वो काफ़ी अच्छा होके आएगा। और फिर बाजार के जो फंडामेंटल्स हैं, जो अभी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप देखें तो जो रिजल्ट्स में भी हमें साफ-साफ नज़र आ रही हैं, वो सब जब तक सॉर्ट आउट भी हो जाएंगी। और हो सकता है कि इस पूरे पीरियड में तीन महीने का टाइम लगे, छः महीने का टाइम लगे, बट फिर उसके बाद मैं आपको बोल रहा हूँ कि बाजार अगले दो तीन साल के अंदर जो बेस बना के आएगा, इंटरमीडिएट करेक्शंस होंगी, लेकिन बाजार फिर एक तकरीबन सत्तर अस्सी परसेंट का रनअप की जो है तैयारी करता हुआ नजर आएगा। इसके साथ साथ अगर हम आज के एनालिसिस में देखें कि भाई आज किस तरीके का बाजार था, बाजार दिन भर जो एक रेंज में रहा, लास्ट में फाइनेंशियल निफ्टी की ट्रेडिंग की वजह से चलता हुआ नजर आया। आपको भी चार्ट के ऊपर कोई ऐसा इंडिकेशंस नहीं नजर आएगा कि भाई कोई वीकनेस है। जो मैंने आपको हफ्ते के एनालिसिस में बोला था कि भाई चार्ट तो भी ठीक ही है, चार्ट को मत देखिए आप, अभी थोड़ा सा लॉजिकली आपको सोचना पड़ेगा। और जहाँ पर वीकनेस बनी थी उसी दिन से तेजी होगी। ये जो कैंडल थी, ये जो दो कैंडल बनी थी, ये इंडिकेट कर रही थी कि बाजार शायद टॉप करेगा यहाँ से, लेकिन बाजार ने जिन्होंने भी मंदी की थी उनके स्टॉप लॉस भी कटवा दिए और बाजार एक नई तेजी की तरफ गया। तो वो जो अठारह हज़ार छः सौ के ऊपर के जो लेवल्स हैं, वो जो लाइफ टाइम हाई है, बाज़ार उनको टेस्ट करके वापस आएगा, उनको टेस्ट करके थोड़ा और आगे जाएगा या सौ, डेढ़ सौ पॉइंट यहीं से रिवर्स करेगा, ये एक सवाल हो सकता है आपका। बट कुल मिलाकर बाज़ार के अंदर हमें एक अच्छी वाली करेक्शन जो है नज़र आ रही है, जो पाँच परसेंट भी हो सकती है, दस परसेंट भी हो सकती है और इवन बीस परसेंट के आसपास भी जा सकती है, पंद्रह से बीस परसेंट भी। बट ये सब बड़े प्लेयर्स का गेम है और ये मोस्टली जो है ऑप्शंस का गेम है और हम महीने की लास्ट एक्सपायरी की तरफ जा रहे हैं। और आईसीआई बैंक जो कल तक बिल्कुल मंदा लग रहा था, आज वो बेताज बादशाह की तरह काम करता हुआ नजर आया। एसबीआई कल मरता पिटता हुआ नजर आ रहा था रिजल्ट के बाद। रिजल्ट वाले दिन तो बहुत बढ़िया रिजल्ट के इम्पैक्ट पे, उस दिन के बाद से ये कमज़ोर होता हुआ नजर आया। आज फिर इसने जो है सही राह पकड़ी। अदानी इंटरप्राइज और इन्फोसिस तेज है। और देखिएगा, याद करिएगा, मैं जब आपसे बात कर रहा था, मुझे याद है इसका भाव था चौदह सौ पचास रुपये इन्फोसिस का, और मैं आपसे एक महीने तकरीबन हो गए मैंने आपको कहा भाई इन्फोसिस तेजी है, इन्फोसिस में पोजीशंस बनती है। आप देखिएगा बेशक से आपको जो रिटर्न्स मिली वो इन्फोसिस में कैसे मिली। आप बाकी किसी शेयर्स में जाते आप हाई रिस्क पे थे, वैल्यूएशन वाला रिस्क, आप लो रिस्क में थे इन्फोसिस के साथ। और टीसीएस भी मैंने बोला था उस समय, हालांकि बट मेरी उस समय पर क्योंकि इन्फोसिस की पिटाई थोड़ी ज़्यादा हो गई थी, और इन्फोसिस के अंदर वहाँ से तकरीबन आप देखेंगे दस परसेंट के आसपास की तेजी हो गई है और वन वे हुई है। और ये आपको पता भी है कि जब मैं खुल के आपके साथ बोल रहा था भाई इन्फोसिस चौदह सौ पचास, चौदह सौ पचास बहुत अच्छी वैल्यू बनती है यहाँ पे, थोड़ा सा पेशेंस आपका बाजार टेस्ट कर सकता है। तो वहाँ पर देखिएगा इन्फोसिस अभी सोलह सौ के आसपास आ गया है। और हालांकि अब थोड़ा सा डॉलर इंडेक्स कमज़ोर हो रहा है तो इनकी रेवेन्यूज़ के ऊपर इम्पैक्ट पड़ सकता है अगले क्वार्टर में। और अदानी पोर्ट्स जो है नौ सौ छः का भाव। इसके अलावा रिलायंस साइडवेज ही चल रहा है। आईटीसी में भी कल प्रॉफिट बुकिंग थी, आज भी फाइनेंस, बजाज फाइनेंस थोड़ा सा साइडवेज हो गया after split. H D F C life, Kotak Mahindra bank, ये भी हल्के फुल्के कमजोरी थे। एडवांस डिक्लाइन रेशियो देखिएगा बाजार प्लस है, एडवांस डिक्लाइन आपको बताएगी, अभी भी नेगेटिव वाले शेयर ज़्यादा थे। ओएनजीसी में डिविडेंड अनाउंस हुआ है बढ़िया वाला। Power grid, ICI bank, Hero MotoCorp, UltraTech, ये सब तेजी में थे। डॉक्टर रेड्डीज कल की कमजोरी के बाद आज 1.64 परसेंट की तेजी करता हुआ नजर आया। भारती एयरटेल, अपोलो हॉस्पिटल और डिवीज लैब, इनमें भी तेजी है। और याद करिए मैंने डिवीज लैब के ऊपर भी जो बत्तीस सौ की पुट की बात की थी वो भी देखिएगा अब सब प्रॉफिट में आ गई हैं। आज पंद्रह रुपये का भाव था शाम को बाजार बंद होते उस समय। और जब हमने उसको सेल किया था तो हमने बीस रुपये से शुरुआत की थी, तीस, इकतीस, बत्तीस रुपये, चालीस रुपये, इन सब में पुट जो है सेल की थी बत्तीस सौ की। अब वो सब आपको प्रॉफिट में आती हुई नज़र आ रही हैं। इसके अलावा भी देखिएगा आप अगर पेशेंस रख सके तो ज़ीरो तक का भी इंतज़ार कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि नहीं भाई ज़ीरो तक इंतज़ार नहीं करना है तो आप ये भी कर सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क आपने कम करना है तो बत्तीस सौ में प्रॉफिट बुक करके थोड़ा सा और सेफ साइड जाना चाहें तो इकतीस सौ की राइट कर सकते हैं। या ये भी कर सकते हैं कि जो है आप तीन हज़ार की पुट अगले महीने की लिख सकते हैं। एक सेफ ट्रेड है, मतलब सेफ तो देखिएगा बाज़ार में कुछ नहीं होता, बट मुझे लगता है कि डीवीज़ के अंदर पुट राइटिंग जो है अभी बहुत सेफ वाला स्टॉक है। मेरा कल हालांकि डॉक्टर रेड्डीज़ में भी पुट बेचने का मन था कि भाई जब कल डॉक्टर रेड्डीज़ टूट रहा था शाम को कि भाई ये कमज़ोर हुआ, ये टेक्निकल पुल बैक दे देगा, और मुझे नहीं लग रहा था कि एक ही दिन में one point six four percent चल जाएगा। तो और आप महीने के लास्ट के आसपास जब होते हैं तो पुट का प्रीमियम भी बहुत तेज़ी से डिके होता है, क्योंकि जो डेल्टा होता है वो काफ़ी तेज़ी से जो है काम करता है लास्ट के अंदर। और यहाँ पर अगर हम बात करें डिवीज़ लैब की, तो डिवीज़ लैब के अंदर भी एक अच्छा बाउंस देखने के लिए मिला। और अगर यहीं एक दो दिन और आपको तैंतीस सौ के ऊपर अगर आपको डिवीज़ लैब नज़र आया तो फ्राइडे तक वो जो पुट आज पंद्रह रुपये की है वो भी शायद छः सात रुपये भी पहुँच जाएगी। तो एक टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो है डिवीज़ लैब के अंदर जो है हमें देखने के लिए मिली। और एज ए डिस्क्लोज़र बता दूं, हमने उसमें से कुछ पोजीशंस काट ली हैं, क्योंकि काफ़ी पोजीशंस हमने बिल्डअप कर ली थी और उसमें इंट्राडे में भी हमने पचास पचपन साठ रुपये तक के भी भाव देखे, वहाँ पर भी हमने ट्रेड्स किए थे पिछले दो तीन दिनों के अंदर। और मैं लगातार डीवीज़ लैब के अंदर ट्रेड कर रहा हूँ। इवन नेक्स्ट मंथ के अंदर भी तीन हज़ार की पुट में भी हमने ट्रेड किए थे। और कल जब बत्तीस सौ का लेवल तोड़ा था डिवीज़ लैब ने, तब भी हमने एग्रेसिवली जो है वो उसके अंदर पुट सेल की थी। और हालांकि देखिएगा उसमें से आज बहुत सारी जो कॉन्टैक्ट थे वो हमने स्केयर ऑफ कर दी, लेकिन अभी भी हमारी पुट राइटिंग है। ये पर्सनल डिस्क्लोजर है। हालांकि मैंने भी अपनी बत्तीस सौ वाली पुट इकतीस सौ पे शिफ्ट कर ली है और सारे सौदे जो है डिवीज़ लैब के अंदर प्रॉफिट में काटे हैं। Coal India six point zero nine percent की कमजोरी, H D F C life, Grasim, Cipla, I T C, ये सब जो है आपके जो है कमजोरी वाले शेयर्स। निफ्टी बैंक बयालीस तीन सौ बहत्तर, भैया ये तो फाइनेंशियल निफ्टी के मोस्टली शेयर्स तो इसी के अंदर है। तो ये भी हालांकि आज की जो क्लोजिंग है वो अच्छी दी है और कल एक इनसाइड कैंडल बनाई थी और आज एक अच्छी क्लोजिंग दी है। बट मैंने आपको बोला कि अभी क्लोजिंग चार्ट के बियॉन्ड आपको देखना है, क्योंकि हालांकि चार्ट तो अभी भी साइडवेज है, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बढ़िया, हालांकि कैंडल ऊपर टॉप पे बंद हुई है तो एक अच्छी मजबूती के साइन दे रही है। लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है कि बस अब कुछ जो है ऑपरेटर बोल लीजिएगा, बड़े प्लेयर्स बोल लीजिएगा, कुछ मतलब रिवर्सल की तैयारी कर रहे हैं। ICICI bank, SBI, Axis bank, HDFC और बंधन बैंक, ये सब तेजी में थे। Kotak Mahindra bank, bank of Baroda, IDFC first bank, AU small finance bank और इंडसइंड बैंक। और देखिएगा संकेत क्यों मिलते हैं ना इस तरीके के। देखिएगा क्या होता है, जो बाजार का हैवी वेट होता है उसको जो बड़े प्लेयर्स हैं संभाल कर रखते हैं। संभाल कर किस लिए रखते हैं कि अगर बाजार गिरने लगा तो उस हैवी वेट से बाजार को ऊपर चला दिया जाए। मैं जैसे अभी आपसे यहाँ पे बात करूँ, ये देखिएगा जब बाजार यहाँ पर ये वीकनेस दिखाने लग गया था, तीन रेड कैंडल बननी शुरू हुई थी, तो भाई साहब बुल्स के दिमाग में तो टेंशन हो गई थी, यार बाजार ऊपर के लेवल पर टिक नहीं रहा है। तो उन्होंने गेम क्या बनाया, उन्होंने कहा भाई ठीक है, एक ही तरीके से टिक सकता है, निफ्टी बैंक हो चाहे Nifty, H D F C twins को उड़ा दो, बीस परसेंट वेट है इनका इंडेक्स के अंदर, और निफ्टी के अंदर अकेला H D F C bank का, और निफ्टी बैंक के अंदर बीस परसेंट से ज़्यादा अकेला वेट है। तो उस दिन से एम एस सी आई की खबर चलाई गई, उसके बाद H D F C bank को चलाया गया। तो ये भी एक संकेत होते हैं कि जब जितने भी हैवी वेट्स हैं वो अगर पूरा रन अप कर गए, अपनी फंडामेंटल वैल्यूज़ के आगे भी चले गए, या जो भी अंडर वैल्यूड थे वो सब आ गए, तो फिर कोई हथियार नहीं होता। और बियर्स ये कहते हैं कि भाई तू भगा ले जितना बाजार है, मतलब तू तेरे को हम पहले पूरा मौका दे रहे हैं, जब बुल्स के सारे पैसे ख़त्म हो जाएंगे तो या जो बुल्स अभी तेज़ी कर रहे हैं खुद ही वही बियर्स बन जाते हैं, या हम ये कहते हैं कि जो लोग साइड में देख रहे हैं वो इंतजार कर रहे हैं भाई पहले खरीद लो, और जैसे ही भाई मोमेंटम ख़त्म होता हुआ नजर आए वो अपने ट्रेड्स को बदल लेते हैं और या एक एग्रेसिव सेलिंग कर देते हैं। तो मुझे उसके चांसेस लग रहे हैं और बहुत ही जल्द जो है आपको वो देखने के लिए मिलना चाहिए। इसके बाद आज देखिएगा एफ आईज ने भी बहुत दिनों के बाद आपको सेलिंग की फिगर मिली है, चाहे मामूली है बट सेल है, और आज डी आईज की भी सेल आ गई। अभी देखते हैं दो तीन दिन बाद ये हैवी सेलिंग के अंदर नंबर्स तो नहीं बन जाएंगे, और डी आईज तो अभी भी नेट सेलर ही है। इंडेक्स के फ्यूचर्स में भी मामूली खरीदारी थी और इंडेक्स ऑप्शंस भी बेचते हुए नजर आए। तो इंडेक्स ये जो बेची जा रही है, मुझे लग रहा है कॉल ऑप्शंस बेची गई हैं ज़्यादातर, और इंडेक्स स्टॉक फ्यूचर्स भी बहुत दिनों के बाद इतना बड़ा नंबर्स 1242 करोड़ का इतना बड़ा नंबर्स एफ I I का स्टॉक फ्यूचर्स का सेल करने का देखने के लिए मिला है। और हालांकि 10 नवंबर को भी था, बट उस दिन जो बाकी डेटा थे अगर उनको कंपेयर करोगे तो वो भी 159 की सेलिंग थी, मामूली सी बैंक थी, यानी कि यहाँ पे रिवर्स करने का प्लान बनाया था उन्होंने। लेकिन फिर देखिएगा H D F C twins को चला दिया गया, तो इन्होंने कहा चलो अभी तीन दिन और चलने दो तीन चार दिन और। तो अभी देखते हैं, अभी दोबारा से उस तरीके की पोजीशंस बनाने के लिए तैयार हो रहे हैं सिमिलरली। तो अब देखते हैं अभी एक दो दिन या हमारे हिसाब से जो ढाई दिन की बात है तो कल दोपहर के बाद रिवर्सल आता है नहीं आता है ये देखते हैं अभी। और बट हाँ, मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा बहुत जल्द है। अब पुट कॉल रेशो 1.4 पे, ये भी आपको इंडिकेट कर रही है कि 1.4 पे चला गया बैंक निफ्टी की। पुट राइटर्स बड़े एग्रेसिव हो गए। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज मजबूती के अंदर काम कर रहा है और ब्रेंट क्रूड 92 डॉलर्स पे है। पुट राइटिंग बड़ी ज़बरदस्त हो गई है, 18,400, 350 सभी जगह। कॉल राइटर्स गायब हो गए हैं और आज कॉल राइटर्स थे नहीं, कॉल में अनवाइंडिंग हो गई है। तो यानी कि मजबूती के डाटा है ये भी। और यहाँ पर भी बैंक निफ्टी में भी आप देखेंगे in the money call unwind होगी और पुट देखिएगा ज़बरदस्त तरीके से राइट हो रही है। बस अब यही गेम होने वाला है और बाजार जब भी पुट राइट पुट राइटर्स को फंसाने की कोशिश करेगा तो फिर जो है फॉल वाल बढ़िया होता है। तो कोई भी फॉल अगर आएगा तो उसके लिए ध्यान रखिएगा। पहला लेवल 41,800 है, उसके पहले कोई मंदी मत करिएगा। अगर 41,800 के ऊपर तक बजा जाता है पुल बैक की ही संभावना रहती है, लेकिन 41,800 के बाद जो है 41,350 और 41,350 के नीचे क्लोज हो गया फिर कंफर्म आपको एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने के लिए मिलना चाहिए। अभी जो इंडिकेशंस हैं उसके हिसाब से बाज़ार की जो दशा है वो मैंने आपके साथ डिस्कस की है। ऑप्शन चेन के डेटा भी हालांकि देखिएगा मजबूती के संकेत दे रहे हैं, लेकिन इन सब मजबूती के संकेतों के बीच मैं आपके साथ एक कॉन्ट्रा व्यू रख रहा हूँ और यहाँ पर ये चर्चा जो है मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसी लगी ज़रूर से ज़रूर बताइए। और एक रीज़न और बताता हूँ मैं आपको चलते चलते, वो ये है कि अगर आप स्मॉल मिड कैप कंपनीज़ के रिजल्ट देखेंगे, इवन लार्ज कैप कंपनीज़ के भी देखेंगे, चाहे वो केमिकल्स में है, चाहे वो सीमेंट में है, चाहे वो एग्रो केमिकल में है, चाहे बेसिक केमिकल्स में है, मटेरियल्स के अंदर है, या हमारी जो पेंट्स वाली जो कंपनीज़ हैं, कहीं पर भी आप देख लो एक ही चीज़ नज़र आएगी अदर देन फाइनेंशियल्स। भैया बाज़ारों में वीकनेस है, प्रॉफिट में वीकनेस है, मार्जिन में वीकनेस है। तो इन सब के बीच में अगर इंडेक्स आपको ऊपर का रास्ता दिखा रहा है तो वो मुझे लगता है कि एक छलावा मात्र हो सकता है, और जिसकी वजह से मैं आपके साथ ये रिवर्सल की जो बातें आपके साथ कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.